नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों, यहाँ पर आपके लिए एक बिग अपडेट है और ये अपडेट है आरआरबी एनटीपीसी के एग्जाम्स, आरआरबी एनटीपीसी के रिगार्डिंग। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को यहाँ पर बता कि आज दो मार्च है और आज प्रोटेस्ट भी होने वाला है एग्जामपुर की तरफ से, विवेक सर की तरफ से। और <clears throat> यहाँ पर आरआरबी एनटीपीसी के लिए यहाँ पर कुछ नोटिफिकेशन जारी किया गया है और ये आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर आरआरबी भोपाल की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आप जाकर इस ई टेंडर को देख सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आरआरबी एनटीपीसी के लिए देखिए आपको दिखा गया, दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं आपकी डेट भी पड़ी हुई है कि दो मार्च दो हज़ार बीस को ये ई टेंडर जारी कर दिया गया है। और देख सकते हैं यहाँ पर C E N zero one दो हज़ार उन्नीस ई सी ए, ठीक है, एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी के लिए ई टेंडर जारी कर दिया गया है और C E N zero one दो हज़ार उन्नीस सी एन टी पी सी की एडवर्टीजमेंट यहाँ पर थी। तो दोस्तों, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि पूरा ई टेंडर मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि chairman railway recruitment board Chennai acting for and behalf of president of India invites open e tender in two packets system for following work. Name of the work, engaging work, exam conducting agency for conducting computer based test and all other related activities for NTPC category of CEN number zero one दो हज़ार उन्नीस of railway recruitment board. जी हाँ, यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि एनटीपीसी कैटेगरी के लिए यहाँ पर ये ई टेंडर जारी कर दिया गया है। देख सकते हैं यहाँ पर अप्रॉक्सीमेट कॉस्ट वर्क, यहाँ पर कॉस्ट ऑफ द वर्क यहाँ पर बताया गया है। ये आपका non refundable cost of the tender ये बताया गया है और address for the office publishing the e tender, arrest money deposit, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको बता दी गई हैं। आपको बताया गया कि date of issue of tender दो तीन दो हज़ार बीस, जी यहाँ पर डेट ऑफ यानी कि आज से यही टेंडर जारी कर दिया गया। Last date of submission of written queries of clarification ये आपको बारह तीन दो हज़ार बीस के लिए बताया गया है और date of pre bid conference ये चौबीस तीन दो हज़ार बीस यानी कि चौबीस तीन दो हज़ार बीस मतलब कि आपका चौबीस मार्च तक ही इसको आपको फाइनल करना है। और साथ में यहाँ पर release of response and clarification of pre bid queries ये आपको सात चार दो हज़ार बीस यानी कि अप्रैल चार सात अप्रैल दो हज़ार बीस के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। और last date and time for spend offers bid through e tender online ये आपको बताया गया है सोलह चार दो हज़ार बीस। तो ये दोस्तों यहाँ पर सारी जानकारी दे दी गई। Time and date of opening of technical bid receive in response to other ten to the tender ये आपको बताया गया ओपनिंग ये आपके सोलह चार दो हज़ार बीस, ठीक है। तो ये सारी जानकारी आपको यहाँ पर दे दी गई है। आप ऑफिशियल वेबसाइट जो आरआरबी भोपाल की है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप वहाँ पर देख सकते हैं। तो ये एक बड़ी अपडेट है यहाँ पर आप लोगों के लिए जो लोग यहाँ पर एनटीपीसी की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो अब जाकर इन्होंने ई टेंडर यहाँ पर जारी किया है। अब आगे देखते हैं कब तक यहाँ पर ये सारी प्रोसेस हो पाती है। तो जहाँ तक मुझे नहीं लगता कि आपका जो एग्जाम है वो इतनी जल्दी हो पाएगा, क्योंकि अगर अभी ई टेंडर जारी किया गया, दो दोस्तों ई टेंडर जारी किया गया है तो इस सारे के सारे प्रोसेस में दो से तीन महीने लग सकते हैं और उसके बाद ही आपका एग्जाम हो सकता है। तो ये थी दोस्तों यहाँ पर आपके लिए एक अपडेट। इसी तरह के अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।